MaatriSadhak Mahamaya मिश्रा की तरफ से आप सबको नमन, ओम काली। तो आज मैं आ गई हूँ और एक नए वीडियो के साथ। तो इस बार मैं स्विच वर्ड्स के बारे में आपको बताने वाली हूँ। इसके दो पार्ट होंगे इसी वीडियो में। पहला पार्ट तो कि ये स्विच वर्ड होते क्या है और दूसरा इसको हम sadhna में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूँ, आप सबसे निवेदन है, अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो, ज्ञानवर्धक लगते हो, उपयोगी लगते हो, तो आप लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब कर सकते हैं। देवी की सब पे असीम कृपा रहे। ओम काली। तो शुरू करते हैं। स्विच वर्ड्स क्या होते हैं? अगर आपको मैं सरल भाषा में समझाऊं तो स्विच वर्ड एक तरह का शब्द है। जैसे मैं आपको बता रही हूँ, एक स्विच वर्ड रीच, ठीक है, ये इंग्लिश वर्ड है, R E A C H, reach. तो ये हम कहाँ उपयोग करते हैं? अगर मान लीजिए आपने कुछ चीज़ खो दिया हो, ठीक है, आपकी चाबी हो सकती है, आपकी दवाई हो सकती है, या फिर आपके माइंड में कुछ चीज़ खो गया हो, मतलब आप कुछ चीज़ भूल चुके हो, ठीक है, या फिर आपका कोई दिक्कत हो रहा है और आपको निष्कर्ष पे जाना है, आपको उत्तर निकालना है ढूंढ के दिमाग से, तो वहाँ पर भी हम रीच वर्ड अगर बार-बार जपते हैं, मन में बोलते हैं, तो उसका फल हमें मिलता है। तो बोल सकते हैं करीब करीब कि ये मंत्र जैसा ही काम करता है, लेकिन मेरे हिसाब से मंत्र और इसमें दो ठो डिफरेंस है, ठीक है। पहला तो ये कि हमारा जो वैदिक मंत्र है, साबर, जितने भी हमारे मंत्र हैं वो ज़्यादा कारगर होते हैं मुझे लगता है, क्योंकि वो जो हमारे ऋषि मुनि हैं उन्होंने अपने ध्यान के अवस्था में जाके ब्रह्मांड के जो साउंड है उसको वो उन्होंने एब्जॉर्ब किया था और उनको वाणी में निकाला था, ब्रह्मांड की शक्ति को उन्होंने शब्द दिया था। तो डेफिनेटली हमारी जो मंत्र हैं वो काफ़ी कारगर होंगे स्विच वर्ड से। लेकिन फिर भी ऐसी बहुत सारी परिस्थितियाँ, बहुत सारी सिचुएशन में स्विच वर्ड ज़्यादा कारगर माने जाएँगे मंत्रों से, क्योंकि मंत्र को सिद्ध करने में समय लगता है, उसका पुरुषचरण करना पड़ता है, गुरु से दीक्षा लेनी पड़ती है, तब जाके वो सिद्ध होता है। लेकिन स्विच वर्ड्स में ऐसा कुछ नहीं होता, आप स्विच वर्ड ले सकते हो, आप बोल सकते हो और आप फल पा सकते हो। तो चलिए और विस्तार से जानते हैं स्विच वर्ड्स के बारे में। बोला जाता है किसी भी जो एक्सपीरियंस है, कोई भी जो अनुभव है, कोई भी घटना है, उन सब का रस होता है स्विच वर्ड। जैसे मैंने आपको रीच के बारे में बताया है, तो उसके अंदर कौन सा रस छिपा हुआ है, कुछ भी चीज़ ढूँढने का रस, ठीक है। तो ऐसा क्यों होता है? अ, मुझे लगता है ये जो स्विच वर्ड होता है ना, कुछ कुछ शब्द होते हैं जिनको हम अपने दिनचर्या में ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और उसको एक पर्टिकुलर एक्सपीरियंस, एक पर्टिकुलर अनुभव के साथ, स्पेसिफिक अनुभव के साथ जोड़ देते हैं, जिसकी वजह से हमें लगता है वो दोनों एक ही हैं, ठीक है। तो उसी के कारण मुझे लगता है स्विच वर्ड से फल मिलता होगा, यही इसका मुख्य कारण हो सकता है।
तो स्विच वर्ड को हम कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं? जैसे मैंने आपको एक रीच बताया, एक स्विच वर्ड है, उसको आप या तो मन मन में बोल सकते हो, ठीक है, रीच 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 रीच, ठीक है, ये चैंटिंग बोलते हैं इसको, जपना बोलते हैं, या फिर आप एक बार में ही बोल दो, डिक्लेयर कर दो रीच पूरी तन्मयता के साथ, या फिर आप बस मन मन में बोलो, ठीक है, रीच एक बार बोलो या दस बार बोलो, या फिर आप चाहो तो लिख भी सकते हो रीच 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 रीच, आप एक कॉपी में लिख भी सकते हो। तो ये स्विच वर्ड जो नाम आया है इसका मतलब क्या हुआ है, स्विच से ये वर्ड आया है, ठीक है, स्विच से ये शब्द स्विच वर्ड आया है। तो बोला जाता है जैसे अगर आप एक स्विच वर्ड बोलते हो तो उस अनुभव का स्विच ऑन हो जाता है, ठीक है। जैसे मैंने रीच बोला, रीच एक स्विच वर्ड है, तब जब मैं रीच बोलती हूँ तो उसका जो स्विच है वो ऑन हो जाता है, मतलब उसका जो एक्सपीरियंस, उसका जो अनुभव होता है वो हमारे अवचेतन मन में ऑन हो जाता है। ये स्विच वर्ड कहाँ से आया है? ये बीसवीं सदी में जेम्स टी मैंगन नाम के एक ऑथर थे, उन्होंने एक बुक में the secret of perfect living में उन्होंने स्विच वर्ड के बारे में पहली बार बताया था। उन्होंने ही इसका बेसिकली आविष्कार किया था और उन्होंने बहुत सारे स्विच वर्ड्स दिए थे अलग-अलग अनुभव के लिए। तो मैं अभी आपको कुछ कुछ स्विच वर्ड बताने वाली हूँ जो आप अपने sadhna में यूज़ कर सकते हैं। मतलब मान लीजिए अगर आप साधक हो, आप रोज़ sadhna करते हो, ठीक है, लेकिन आपको ज़्यादा अनुभव नहीं मिल रहे हैं या फिर आपको स्पीड अप करना है अपना sadhna को, तो आप कुछ कुछ स्विच वर्ड को अपने दिनचर्या में यूज़ कर सकते हैं जिससे आपकी sadhna अच्छी हो सकती है। तो एक जो शब्द है वो है डिवाइन, ठीक है, D E V I N E, divine. तो इससे क्या होता है ना, कुछ भी जो असंभव चीज़ है उसको संभव बनाया जाता है, ठीक है, कुछ भी मुश्किल चीज़ है इसको आप ईज़िली आसानी से मैनिफेस्ट कर सकते हो। दूसरा है slow, S L O W, ये होता है आपको वाइज बनाएगा, आपको बुद्धिमान बनाएगा, आपको सही दिशा में लग, ले जाएगा। अगर आप sadhna में कोई गलती कर रहे हो लेकिन आपको समझ नहीं आ रहा है कि आप कहाँ गलती कर रहे हो, तो ये आपको बोलने से आपको सही दिशा में ले जाएगा, आपकी गलती को दिखा देगा। फिर कितने बार होता है हमारे दिमाग में नकारात्मकता आ जाती है sadhna के वक्त, sadhna के पहले, sadhna के दौरान, तो उसके लिए आप cancel, C A N C E L, ये वर्ड यूज़ कर सकते हो। ये बहुत कारगर स्विच वर्ड है। फिर अगर आपका हेल्थ सही नहीं रहता है या फिर आप मन से शांत नहीं हो पाते हो तो sadhna करके क्या फ़ायदा, तो उसके लिए आप बी, ठीक है, बी ई स्विच वर्ड इस्तेमाल कर सकते हो। और एक जो स्विच वर्ड है टुगेदर, उसको मास्टर स्विच वर्ड बोला जाता है, मतलब वो सबसे बढ़िया स्विच वर्ड है, उसको आप किसी भी कार्य के लिए यूज़ कर सकते हो। और वो जो स्विच वर्ड है बोला जाता है कि आपका जितना भी अपोजिट चीज़ है उसको जोड़ता है, मतलब पुरुष और स्त्री, मतलब मैस्कुलाइन फेमिनाइन, फिर चेतन अवचेतन, ठीक है, भीतर बाहर, इन सब तत्वों को जोड़ देता है। तो ये एक यूनिवर्सल स्विच वर्ड है, ठीक है, तो इसको आप यूज़ कर सकते हैं sadhna के दौरान, ठीक है। दो चीज़ मैं और बताऊंगी।
ज़रूरी नहीं कि मैंने जो आपको स्विच वर्ड बोले हों यही आपको बोलने हैं। मान लीजिए आप sadhna करते हो, आप कुछ कुछ शब्द है जिसको आपने sadhna से जोड़ के रखा है, ठीक है। मान लीजिए आपने सिद्धि को एक शब्द है जल्दी से जोड़ के रखा है, या फिर आपने मान लीजिए सिद्धि को unnati से जोड़ के रखा है, तो अगर आप unnati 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 बार बार बोलोगे तो तो भी आपको सिद्धि जल्दी मिल सकती है। मतलब आप खुद से भी स्विच वर्ड बना सकते हो और बिल्कुल वो कारगर हो सकता है, क्योंकि देखिए मैंने जितने भी स्विच वर्ड बोले हैं वो सब इंग्लिश में है और बहुत सारे मेरे व्यूअर्स होंगे जिनको शायद इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं आती होंगी, है ना, तो वो उन उन शब्दों के साथ, उन स्विच वर्ड के साथ शायद जुड़ नहीं पाएंगे, तो वो चाहे तो अपने से भी स्विच वर्ड ज़रूर निकाल सकते हैं, बना सकते हैं और उस हिसाब से काम कर सकते हैं। फिर और एक स्विच वर्ड माना जाता है जो कि हम मास्टर को भी बोल सकते हैं, मतलब आपका कोई गुरु है, उनका आपका कोई गुरु है तो आप उनका नाम को भी as a switch word use कर सकते हैं। अगर उनका नाम रेखा है तो आप रेखा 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 बोल सकते हैं, ठीक है। उससे उनकी शक्ति जो है आपके अंदर निहित होने लग सकती है। इसीलिए जो हम हरे कृष्णा हरे राम बोलते हैं, शिव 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 बोलते हैं, मतलब ईश्वर का जो हम नाम लेते हैं वो इसी वजह से होता है, ठीक है। तो आज का वीडियो मुझे लगता है काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा होगा आप लोगों को। अगर लगा है तो आप लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। देवी की सब पे असीम कृपा रहे। ओम काली।